मुजफर नगर में कलेक्टरेट पहुँचे भारती किसान यूनियन के राश्टिय प्रवक्ता राकेश टिकैत ने जलादिकारी से मुलाकात करके समस्याओं के संबंद में जल्द से जल्द नर्ने ले जाने की बात कही राकेश टिकैत ने बताया कि दो शुगर मेल मोरना और बुढ़ाना का भुगतान अभी तक नहीं किया गया जबकी मुख्य मंत्री द्वारा कहा गया कि पैरई सत्र शुरू होने से पहले सभी का भुगतान किया जाएगा दूसरी समस्या बिजली विभाग की रही जिसके अधिकारी और प्रशाशनिक अधिकारी भी डीम कार्याले में मौझूद रहे राकेश टिकैट ने कहा कि बिजली में आ रही समस्याओं के संबंद में सरकार को अवगत कराएं चाहे वो कम वोल्टेज हो या बिजली नहीं आ रही हो बिजली तार या ट्रांसफार्मर के लिए लाए जाने की बात हो सोलर उर्जा के बारे में भी चर्चा की गई कि जादा से जादा सोलर उर्जा ट्यूग वेल लगाई जाएं सरकार अगर चाहे भी तो किसान में मीटर नहीं लगवाना चाहेगा जिलाधिकारी से कहा कि जिलापंचायत सदस्यों को बराबर के कार्ये दिये जाएं राकिश टिकैत ने कहा कि 10 अक्टूबर तक विवस्था बना ले नहीं तो 10 अक्टूबर के बाद जिलापंचायत कार्याले पर किसान घेराव करेगा किसी के साथ भी पक्षपात नहीं किया जाएगा चितावनी देते हुए कहा कि नहीं तो जिला पंचायत कार्याले पर धर्णा और ताला बंदी की जाएगी